हाय, कैसे हैं आप? मैं हूं डॉक्टर शिखा और आज के वीडियो में मैं आपके साथ 24 माइक्रो मिनी हैबिट शेयर करने वाली हूं। माइक्रो मिनी यानी ऐसी हैबिट जिनको करने में आपको one MINUTE या उससे भी कम का टाइम लगेगा, लेकिन वो आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ को बहुत ज़्यादा इम्प्रूव और बेटर कर देंगी पहले से। पहली हैबिट ये है कि जो आजकल हम लोगों का अटेंशन स्पैन बहुत कम होता चला जा रहा है, हम कहीं एक जगह पे बहुत देर तक फोकस नहीं कर पाते हैं, कंसंट्रेट नहीं कर पाते हैं, तो उसके लिए आप एक छोटी सी हैबिट अपनाओ कि जब भी आपको टाइम मिले ना तो आपके घर में कोई घड़ी लगी हुई हो, वॉल क्लॉक, या फिर आप जो वॉच पहनते हो वो एनालॉग वॉच है, यानी कि जिसमें वो घड़ी की सुइयां टिक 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 करके चलती हैं, तो आपको बस वॉल क्लॉक हो या आपकी वॉच हो, उसमें जो घड़ी की सुइयाँ होती हैं, स्पेशली जो सेकेंड वाली नीडल होती है ना, जो बहुत स्पीड से चल रही होती है, आपको उसको आराम से 60 सेकेंड्स तक ऑब्जर्व करना है। आपको सुनने में बहुत आसान लग रहा होगा, लेकिन जब आप इसको स्टार्ट करोगे ना तो आप देखना कि हर 3-4 सेकेंड्स के बाद ना आपका माइंड जो है वो इधर-उधर भटकना शुरू कर देगा। आपको उसे वापस खींचकर घड़ी की उस सुई के ऊपर लेकर आना है। जब आप इसको रेगुलरली प्रैक्टिस करना शुरू करोगे ना तो देखना कि आपका अटेंशन स्पैन बहुत ज़्यादा इंप्रूव हो जाएगा, इससे आप ज़्यादा प्रोडक्टिव बनोगे और जो हमारा डिस्ट्रैक्ट हो जाता है ना माइंड बार बार, वो होना भी कम हो जाएगा। दूसरी हैबिट ये है कि दिन में हम इतने सारे काम करते रहते हैं ना, जगल करते रहते हैं, एक काम खत्म हुआ दूसरा काम, कभी किसी से मिल रहे हैं, कभी कोई फ़ोन आ रहा है, कभी फ़ोन को हम स्क्रॉल कर रहे हैं। अब इन सब के चक्कर में हमारा जो मेंटल एनर्जी होती है ना वो दिन के एंड तक बहुत ज़्यादा ड्रेन हो जाती है। उससे खुद को बचाने के लिए हमें क्या करना है, हमें टाइम टू टाइम दिन में पॉज लेने हैं, ब्रेक लेने हैं, जिसमें कि हम माइंडफुल ब्रीदिंग करेंगे सिर्फ one MINUTE के लिए। हमको पूरा अटेंशन अपनी ब्रेथ के ऊपर लेकर आना है, जितना हो सके स्लो ब्रीदिंग करनी है, तो इससे आपका माइंड जो है वो रिलैक्स हो जाएगा और रीसेट हो जाएगा अगले काम को करने के लिए। तो इसलिए इस बात का ध्यान रखना है कि जब भी एक काम से आप दूसरे काम में शिफ्ट हो तो उससे पहले आपको रिलैक्स होकर अपने माइंड को रीसेट करना है इस माइंडफुल ब्रीदिंग, स्लो ब्रीदिंग से सिर्फ one MINUTE के लिए। थर्ड माइक्रो मिनी हैबिट जिसको कि करने में आपको एक MINUTE का भी टाइम नहीं लगेगा, वो ये है कि जब भी आपको दिन में टाइम मिले ना तो कोशिश करो एटलीस्ट दिन में एक बार आपको एक पॉजिटिव इंस्पिरेशनल कोट पढ़ लो। सिर्फ फॉरवर्ड नहीं करना है ग्रुप में, आपने उस कोट को बहुत ध्यान से पढ़ के, समझ के और मैं इसको अपनी लाइफ में कैसे अप्लाई कर सकती हूँ वो सोचना है। जब आप किसी ऐसे इंस्पिरेशनल कोट को दिन में पढ़कर और उसको इस चीज़ के तरह से सोचते हो ना कि मैं इसको अपनी लाइफ में कैसे इंप्लीमेंट करती हूँ, ये मेरी लाइफ में कैसे अप्लाई होता है, तो ये ना हमारी लाइफ में कई तरह के जो उतार चढ़ाव आते हैं, कई तरह के डिफरेंट इमोशंस हम फील करते हैं, उनसे रिलेटेड भी हमको एक क्लैरिटी देता है जो कि हमारी मेंटल हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है। तो बहुत थोड़ा सा समय लगता है एक इंस्पिरेशनल कोट को पढ़ने के लिए और मैं अपने चैनल पे डेली कम्युनिटी पे सुबह सुबह पोस्ट कर देती हूँ एक इंस्पिरेशनल कोट। अगर आपको और कहीं से नहीं मिलता है तो आप वहाँ जाकर पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट, आपको दिन में जब भी कभी याद आ जाए तो आपको अपने पोस्चर को करेक्ट कर लेना है और पोस्चर को करेक्ट करने के लिए आपको सिंपली अपने शोल्डर्स को इस तरीके से ऊपर उठाना है, रोल करके पीछे लेके जाना है और फिर नीचे छोड़ देना है। इससे एकदम से आप देखोगे कि आपके शोल्डर्स भी स्ट्रेट हो गए हैं, बैक एकदम स्ट्रेट हो गई है। इससे हमारी personality तो attractive लगती ही लगती है, साथ ही साथ इसके बहुत ज़्यादा हेल्थ बेनिफिट्स भी होते हैं, क्योंकि जितना आप स्लाउच करके रखोगे ना उतने आपको लोअर बैक से रिलेटेड और बैक रिलेटेड पेन इश्यूज और सर्वाइकल रिलेटेड इश्यूज आने शुरू हो जाते हैं। तो ध्यान रखना है कि हमारा पोस्चर जो है सही रहे, और क्योंकि हम दिन में इधर उधर काम करते हैं, बैठते हैं, हमें नहीं ध्यान रहता, तो जब भी ध्यान में आए हमको यही करना है कि हमको स्लोली अपने शोल्डर्स को ऊपर उठाकर बैक लेकर जाना है और नीचे छोड़ देना है। एक मिनट से भी कम का टाइम लगेगा इसमें। सेम इसी तरीके से हमको जब भी हम सुबह सोकर उठें तो हमको अपनी बॉडी को प्रॉपर तरीके से स्ट्रेच ज़रूर करना है एटलीस्ट one minute के लिए। हमें ना अंगड़ाई लेनी होती है बहुत ज़रूरी, लेकिन क्या होता है कि हर कोई क्या करता है आजकल कि इतने ज़्यादा काम दिमाग में होते हैं, एक तो पहले उठने की ही नहीं हो रही होती कि कैसे ही उठे हम, अलार्म स्नूज करते रहते हैं, फिर एकदम से टाइम हो गया उठ के भागना शुरू कर देते हैं। हमको उठ के अपनी बॉडी को प्रिपेयर करना है ताकि हमारे अंदर एनर्जी आए। जो ब्लड का फ्लो हमारी बॉडी में स्लो हुआ हुआ है उसको हमको दोबारा से प्रॉपर उसकी मूवमेंट शुरू करनी है, और वो होती है जब हम अंगड़ाई लेते हैं, हमारी सारी जो नर्व्स रिलैक्स मोड में है वो भी ओपन हो जाती हैं उससे। तो इसलिए आराम से लेटे लेटे हमें बेड पे एक बार अच्छे से इस तरीके से अपनी आर्म्स को करके अंगड़ाई लेनी है, अपनी लेग्स को प्रॉपर तरीके से स्ट्रेच करना है, हमें हल्का सा ट्विस्ट करें हम बेड पर लेटे लेटे, फिर हम आराम से उठकर बैठें और अपने पैरों को नीचे थोड़ी देर रख कर थोड़ी सी देर हमको बैठना है, रिलैक्स करना है और उसके बाद हमको खड़े होना है। हमको एकदम से नहीं उठ के खड़े हो जाना बेड से, एक मिनट से भी कम का टाइम लगेगा। आपको प्रॉपर अंगड़ाई लेके अच्छी तरीके से अपनी बॉडी को स्ट्रेच करके अपनी बॉडी को प्रिपेयर करना है। इससे जो हमारे क्रैम्प्स आ जाते हैं सुबह सुबह, कई तरह के हमारी बॉडी में जो स्टिफनेस लग रही होती है उसके इश्यूज भी रिजॉल्व हो जाते हैं। नेक्स्ट आपको कोशिश करनी है दिन में जब भी आपको टाइम मिले या फिर जब आप मिरर देख रहे हो तो खुद को देखकर थोड़ा सा स्माइल पास करनी है। अब औरों को देखकर तो स्माइल पास कर देते हैं, लेकिन खुद को देखकर नहीं करते। जब हम खुद को देखकर मिरर में स्माइल पास करते हैं ना, तो उससे हमारे माइंड में पॉजिटिव इमोशंस ट्रिगर होते हैं, हमारा कॉन्फिडेंस लेवल इंप्रूव होता है और हम अपने आप से हमारी जो कनेक्टिविटी है वो ज़्यादा इंप्रूव होती चली जाती है। क्योंकि हम ये जो भागते दौड़ते इतने काम कर रहे होते हैं ना, उसमें हम खुद को नहीं भूलते। फिर हमें पता रहता है कि एक ये भी पर्सन है जिसका कि मुझे ध्यान रखना है पूरे दिन में। तो खुद को देखकर भी स्माइल करनी है ताकि आप इस चीज़ को रियलाइज़ कर सको कि एक मैं जो हूँ वो हमेशा मेरे साथ हूँ, चाहे लाइफ में कुछ भी हो जाए। और इसमें आपको one minute से ना कहीं ज़्यादा कम टाइम लगेगा। नेक्स्ट है कि जब भी आप कोई कैफिनेटेड ड्रिंक पी रहे हो या फिर ऐसी कोई ड्रिंक पी रहे हो जो कि आपको लगता है कि वो हमारी हेल्थ के लिए अच्छी नहीं होती, जैसे कि कॉफ़ी हमारी हेल्थ के लिए इतनी अच्छी नहीं है, चाय अच्छी नहीं है, जो भी ये कार्बोनेटेड ड्रिंक्स हैं वो हमारे लिए अच्छी नहीं है, अल्कोहल हमारे लिए अच्छा नहीं है, तो उनको अगर आप नहीं छोड़ पा रहे हो तो आपको इस हैबिट को ज़रूर अपनाना है कि जब आप ऐसी कोई ड्रिंक पीने लगो उससे पहले ना आपको एक गिलास पानी पी लेना है।
आपको खुद को हाइड्रेट कर लेना है, क्योंकि मोस्टली ये वाली जो ड्रिंक्स होती है ना वो अंदर जाके हमारी बॉडी को डिहाइड्रेट कर देती है। अगर हमने पहले से पानी पी लिया होगा तो वो जो कोटा है ना, जो डिहाइड्रेट हो जाएगा पानी का हमारे अंदर जाकर, वो हम पहले से पूरा कर लेंगे। और साथ ही साथ जो नेगेटिव इम्पैक्ट हमारी हेल्थ पे करने वाली थी वो ड्रिंक्स, उसके बाद वो इम्पैक्ट भी काफ़ी हद तक कम हो जाएगा। तो ये हैबिट बहुत छोटी सी है, एक मिनट का भी टाइम नहीं लगेगा इसमें। पानी पी लो जब भी ऐसा लग रहा हो कि कोई ऐसी ड्रिंक पीने जा रहे हो जो आपकी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है। नेक्स्ट है कि बहुत बार मैं ये बोलती हूँ कि हमको अपने फ़ोन की गैलरी को टाइम टू टाइम डीक्लटर करते रहना चाहिए। इतनी सारी जो हम फोटोज़ क्लिक करते रहते हैं जो कि हम कभी देखते भी नहीं हैं मुड़ के, उनकी वजह से हमारे फ़ोन की स्टोरेज बहुत ज़्यादा भरी रहती है और उसकी वजह से जो पिक्स देखकर हम अपनी मेमोरीज को रिफ्रेश कर सकते थे हम उन तक पहुँच ही नहीं पाते, क्योंकि लगता है कौन स्क्रोल करेगा इतना ज़्यादा। तो सिर्फ एक मिनट का टाइम अगर हम निकालेंगे ना डेली बेसिस पे कि सिर्फ one MINUTE का मैंने टाइमर लगाया, one MINUTE तक जितनी गैलरीज में फोटोज़ में डिलीट कर सकती हूँ जो मुझे अननेसेसरी लग रही हैं, वो भी अगर हम करना शुरू कर दें तो धीरे धीरे आप देखना कि आप उस लेवल तक पहुंच जाओगे कि आपकी फ़ोन की स्टोरेज कभी भी बहुत ज़्यादा भरी नहीं हुआ करेगी और आपके फ़ोन में वो सारी ब्यूटीफुल मेमोरीज बहुत ऑर्गेनाइज तरीके से होगी जिनको कि आप अपने माइंड में हमेशा फ्रेश रखना चाहते हो। नेक्स्ट ये कि आजकल हम इतने बिजी रहते हैं कि हमको ना हंसे हुए बहुत बहुत दिन हो जाते हैं। तो कोशिश करो दिन में एक मिनट ऐसा निकालो कि कोई एक फ़नी रील ही देख लो। बहुत अच्छी अच्छी फ़नी रील्स आती हैं, उनको देखकर बहुत हंसी आती है। तो कोशिश करो कि एक मिनट कम से कम ऐसा निकालेंगे कि एक फ़नी रील ऐसी हो जो सिक्सटी सेकेंड्स की हो या टेन फिफ्टीन सेकेंड्स की हो, उनको देखेंगे और हम खूब हंसेंगे। इससे हमारे वो हार्मोन्स रिलीज होंगे जो कि हमको फील गुड कराएंगे और हमारे स्ट्रेस लेवल्स को भी लो करेंगे। हंसना ना हमारी हीलिंग भी करता है। बहुत सारी डिसीजेज हील हो सकती हैं अगर हम लाफ्टर को डेली बेसिस पे प्रैक्टिस करें। तो इसलिए हंसते रहो, हंसाते रहो। नेक्स्ट है कि देखो, अगर आपको वर्कआउट के लिए टाइम नहीं मिल पाता है, कोशिश करो कि एक मिनट एटलीस्ट दिन में ऐसा निकालो जिसमें कि आप रूम को बंद करो, अच्छे से दरवाज़ा बंद करो, अपना फेवरेट सॉन्ग प्ले करो और सिर्फ एक मिनट के लिए डांस कर लो। सिर्फ एक मिनट के लिए जो डांस करने की आप हैबिट अपनाओगे ना, देखना वो धीरे धीरे आपका जो बॉडी का स्टेमिना है उसको इम्प्रूव करेगी। फर्स्ट टाइम जब आप डांस करने लगोगे तो लगेगा अरे अब तो वो एनर्जी नहीं बची है, मेरी तो कमर ही नहीं हिल रही है, सब कुछ स्टिफ हो गया है। Over the period of time आपकी बॉडी की जो फ्लेक्सिबिलिटी है वो भी इम्प्रूव होगी, आपका स्टेमिना इंप्रूव होगा, आपके एनर्जी लेवल्स भी इंप्रूव हो जाएंगे। तो सिर्फ एक मिनट के लिए डेली बेसिस पे डांस ज़रूर करो, मेंटल हेल्थ के लिए भी अच्छा है। नेक्स्ट हैबिट आपको ये अपनानी है कि आपको जो आपके सोशल मीडिया ऐप्स जो भी आप यूज़ करते हो, जिसमें आप सबसे ज़्यादा स्क्रोलिंग करते हो, उनके लिए आपको एक टाइमर सेट करना है और उस टाइमर को सेट करने में आपको एक मिनट का भी टाइम नहीं लगेगा कि आपको ये देखना है कि मुझे पूरे दिन में उसको कितनी देर के लिए यूज़ करना है। जब आप ऐप की सेटिंग्स में जाते हो ना, जो भी हो, चाहे वो इंस्टाग्राम हो चाहे फेसबुक है, उनके सेटिंग्स में आपको ऑप्शन मिल जाता है कि आप डेली यूसेज की लिमिट सेट कर सकते हो। वो लिमिट सेट करनी है आपको, उसके बाद आपको डेली बेसिस पे चेक करना है कि मैंने आज कितना टाइम स्पेंड किया। क्योंकि जब आप इस चीज़ के ऊपर ध्यान दोगे ना, टेंशन पे करना शुरू कर दोगे कि मैं कितना टाइम स्पेंड कर रही हूँ सोशल मीडिया पे, अपने आपके काम के लिए है तो वेल एंड गुड, लेकिन अगर आपको पता है कि आप सिर्फ उस पर टाइम वेस्ट करते हो, सिर्फ अननेसेसरी स्क्रोलिंग करते जाते हो, तो आप ना अलर्ट हो जाओगे next time social media apps को यूज़ करते हुए। हमेशा ध्यान रहेगा कि मुझे अपना जो सोशल मीडिया पे स्पेंड करने वाला टाइम है उसको लिमिट करना है, ताकि मैं वो टाइम अपने लाइफ के ऐसे एरिया में लगा सकूँ जिसको कि मैं बेटर करना चाहती हूँ। नेक्स्ट, आपको पूरे दिन में सिर्फ एक मिनट के लिए ऐसा टाइम निकालना है कि जहाँ पर आप एक क्विक बॉडी स्कैन करोगे अपनी बॉडी से टेंशन जो बिल्डअप है उसको रिलीज करने के लिए। बॉडी स्कैन करने के लिए आपको आईज क्लोज करके कहीं पर भी रिलैक्स्ड होकर बैठ जाना है या खड़े रहिए, खड़े रहकर भी कर सकते हैं। अगर आईज क्लोज नहीं कर पा रहे हैं तो भी कोई बात नहीं, आपको बस one minute फोकस करना है अपने बॉडी के हर एक पार्ट पे। स्टार्ट करेंगे आप अपने पैरों से, धीरे-धीरे आप अपने हेड तक आएंगे और आपको ये चेक करना है कि क्या यहाँ पर मुझे कोई टेंशन फील हो रही है, कोई टिंगलिंग सेंसेशन हो रही है, मुझे किसी तरह का मुझे वहाँ पर पेन फील हो रही है। जहाँ पर भी जिस भी बॉडी के पार्ट में आपको ऐसे पेन फील हो रहा हो या फिर कुछ भी टेंशन बिल्डअप आपको लग रही हो, तो आपको स्लोली एक्सहेल करते हुए ये इमेजिन करना है कि वो पर्टिकुलर एरिया में, वो पर्टिकुलर बॉडी पार्ट में जहाँ पर मुझे टेंशन फील हो रही है, मैं उस टेंशन को रिलीज कर रही हूँ। वो टेंशन जो है वो डिसॉल्व हो रही है और वहाँ से गायब हो रही है। तो ये quick body scan one minute के लिए जब भी टाइम मिले आपको दिन में अगर आप करते हो तो धीरे-धीरे आप अपनी बॉडी के साथ ज़्यादा कनेक्ट होना शुरू कर देते हो और आपकी बॉडी जो सिग्नल्स दे रही होती है टाइम टू टाइम उनको ज़्यादा अच्छे से कैच करना शुरू करते हो। नेक्स्ट हैबिट ये है कि जब भी आप घर से बाहर निकलने लगो या फिर किसी इंपॉर्टेंट मीटिंग में जा रहे हो, कोई इंपॉर्टेंट काम करने जा रहे हो, किसी एग्जाम के लिए जा रहे हो, तो आपको सिर्फ one minute के लिए हैबिट अपनानी है कि आपको कोई भी एक जो पावर पोज होते हैं वो करनी है। पावर पोज सिंपली आप एक विक्ट्री पोज कर सकते हो अपने आप को देखकर मिरर में, या फिर आर्म्स को इस तरीके से ऊपर करके आप वाइड ओपन कर सकते हो। एक मिनट के लिए आपको कोई भी पावर पोज करना है जिससे कि आपका कॉन्फिडेंस लेवल बूस्ट होगा और आप जो भी इंपॉर्टेंट काम करने जा रहे हो वो ज़्यादा अच्छे से कर पाओगे। नेक्स्ट हैबिट जिसमें आपको one minute का भी टाइम नहीं लगेगा वो ये कि जब भी आप इमोशंस के रश को फील कर रहे हो एकदम से कि बहुत ज़्यादा कोई स्ट्रॉन्ग इमोशन मुझे फील हो रहा है, आपको थोड़ा सा पॉज करके उसके ऊपर अटेंशन पे करनी है और उसको लेबल करना है कि मुझे एग्जैक्टली क्या फील हो रहा है। और जब एग्जैक्टली अपने आप से पूछोगे ना कि मुझे ये क्यों फील हो रहा है, अगर आपको लगे कि ये तो मेरी ईगो है जो डिफेंड कर रही है और मुझे ये वाला इमोशन फील करवा रही है, तो बहुत बार अपने जो इमोशंस की वजह से आप नेगेटिव फीलिंग्स आपके अंदर आ रही होती है उनको रिजॉल्व करना शुरू करोगे। आप अपने इमोशंस को ज़्यादा अच्छे से समझना शुरू करोगे। क्या बातें होती हैं वो जिनकी वजह से आपके नेगेटिव इमोशंस ट्रिगर होते हैं, उनको ज़्यादा क्लियरली आइडेंटिफाई कर पाओगे, जिससे कि फ्यूचर में जब भी आप वो इमोशंस फील करोगे तो उनसे ज़्यादा अच्छे से डील कर पाओगे। आप इमोशनली स्ट्रांग बनोगे अगर आप अपने इमोशंस को समझना, उनको लेबल करना और उनसे रिलेटेड अपने आप से बात करनी शुरू करोगे। और इसमें करने में आपको one minute का भी टाइम नहीं लगेगा। नेक्स्ट ये है कि don't wait for miracles to happen to your career, make them happen. ये रॉबर्ट स्कलर का एक बहुत ही अच्छा कोट है जो कि मैंने अपनी लाइफ का मंत्रा बनाकर रखा हुआ है कि आप अगर चाहते हो ना कि आपको करियर में कोई सक्सेस मिले तो उसके लिए चमत्कार की वेट मत करो, आप खुद एक्शंस लेना शुरू करो। जो भी आपके ड्रीम्स है, जो भी आपको लगता है कि मैं ये लाइफ में करना चाहती हूँ, कभी टाइम मिलेगा तो करूँगी, सोचना बंद करो, उन पर एक्शन लेना शुरू करो। कोशिश करो, अगर बिल्कुल टाइम नहीं मिलता है तो सिर्फ one MINUTE का एक टाइमर लगाओ और बैठकर सोचो कि मैंने जो भी चीज़ें डिसाइड की हैं, जो मैं लाइफ में पाना चाहती हूँ, जो भी सक्सेस मैं चाहती हूँ अपनी लाइफ में, उनके लिए मुझे क्या स्टेप्स लेने हैं। तो सबसे पहले आप लिखोगे कि मैं क्या चाहती हूँ, फिर आप लिखोगे कि उसके लिए क्या एक्शंस लिए जा सकते हैं। देन आपको फर्स्ट स्टेप वो जो है वो बढ़ा देना है। कोशिश करो कि आप एक MINUTE एटलीस्ट उसके लिए ज़रूर निकालोगे दिन में कि मैं इस काम को कैसे शुरू करूँ, और या फिर कोई काम कर रहे हो उसको बेटर करना चाहते हो तो भी वेट मत करो कि कोई अपॉर्चुनिटी बहुत अच्छी आएगी या कोई सपोर्ट के लिए आएगा। रोज़ एक MINUTE सिर्फ इस चीज़ को सोचने में ही लगाओ कि मैं इसको और बेटर कैसे कर सकती हूँ। तो देखना अपने चमत्कार ना आप खुद क्रिएट करना शुरू कर दोगे। नेक्स्ट ये कि जब भी आप दिन में टू डू लिस्ट बनाते हो ना कि आज के मेरे दिन में क्या काम है, बस आपको उनको प्रायोरिटाइज करना भी शुरू करना है ताकि आप अपने दिन का एक स्ट्रक्चर सेट करो कि मुझे पहले ये काम करना है, फिर मुझे उसके बाद ये काम करना है, उसके बाद ये काम करना है। इससे क्या होगा कि आप जब प्रायोरिटाइज कर लोगे ना कि सबसे इंपॉर्टेंट काम ये है और इसको मुझे सबसे पहले कंप्लीट करना है, तो आपका माइंड में जो ऊपर बर्डन है ना वो बहुत हल्का हो जाएगा। आप रिलैक्स हो जाओगे एकदम से, क्योंकि लगेगा ये काम जो सबसे इंपॉर्टेंट था ये मैंने आज का कर लिया, बाकी बचे हुए काम भी आप फिर ज़्यादा एनर्जी के साथ और ज़्यादा क्लियर माइंड से कर पाओगे और आपको एक सेंस ऑफ अकॉम्प्लिशमेंट भी आएगी। नेक्स्ट है कि जैसे कि मैंने बताया है कि आपको कोई भी ऐसी ड्रिंक जो आप पी रहे हो, कैफिनेटेड ड्रिंक हो, कार्बोनेटेड ड्रिंक्स हो, अल्कोहल हो, उनसे पहले पानी पी लेना चाहिए, हाइड्रेट कर लेना चाहिए खुद को। सिमिलरली जब भी आप कुछ ऐसा कुछ खाने जा रहे हो, बाहर का फास्ट फूड, जंक फूड कुछ भी ऐसा खाने जा रहे हो, तो क्योंकि वो हमारी बॉडी के लिए हेल्दी तो है नहीं, बस वो हम स्वाद के चक्कर में खा लेते हैं। हमको बस इतनी सी एक हैबिट बनानी है जिसमें one MINUTE ये लगेगा कि उससे पहले हमको कोई भी फ्रूट या फिर सैलेड खा लेना है। सिर्फ one MINUTE का टाइम हमें लगेगा उसमें, लेकिन ये वाली हैबिट अगर हम अपना लेंगे तो वो जो जंक या फास्ट फूड हम खा रहे हैं जिसकी वजह से हमारी हेल्थ पे नेगेटिव इंपैक्ट पड़ने वाला है, उसको हम काफ़ी हद तक कम कर लेंगे। साथ ही बहुत बार तो ये भी हो जाएगा कि हम ओवर ईटिंग से भी बच जाएंगे। नेक्स्ट ये कि जब भी कोई काम करना शुरू करो ना तो उससे पहले हमें उसकी इंटेंशन सेट कर लेनी चाहिए कि ये काम मुझे किस तरीके से और किस माइंड सेट से करना है। जैसे कि खाना बनाना शुरू करते हुए इंटेंशन सेट कर ली, मुझे बहुत प्यार से बनाना है, जैसे कि मैं प्रसाद बना रही हूँ, ये सोच के करो तो आप देखना कि आपको खाना बनाते हुए और अच्छे अच्छे पॉजिटिव इमोशंस निकल कर आएंगे, किसी तरह की ओवर थिंकिंग नहीं होगी, कहीं आपका ध्यान नहीं जाएगा और आप जो खाना बनाओगे वो और ज़्यादा टेस्टी बनेगा। ऐसे ही जब आप कोई इंपॉर्टेंट एग्जाम देने जा रहे हो तो सोचो कि मेरे को जितना अच्छा आता है मैं उतना अच्छा, जितना भी मैंने प्रिपेयर किया उतना अच्छा वहाँ परफॉर्म करके आने वाली हूँ। स्टेज पे जा रहे हो, मैं अपनी पूरी एनर्जी लगाऊंगी, मेरी अपनी पूरी नॉलेज है उसको यूज़ करूंगी और बहुत कॉन्फिडेंस के साथ इसको करूंगी। जब भी आप माइंडसेट से रिलेटेड ये इंटेंशन सेट कर लोगे ना किसी भी काम को करते हुए, तो आपके काम ज़्यादा अच्छे तरीके से होंगे, जिससे कि आपको भी अंदर से एक हैप्पीनेस फील होगी। नेक्स्ट, आपको दिन में एक MINUTE ऐसा निकालना है कि जिसमें आप अपनी लाइफ में आपने अब तक जो भी अचीवमेंट्स करी हैं या जो भी आपकी क्वालिटीज़ रही हैं उनके ऊपर फोकस करोगे।
जब आप ये करोगे ना तो देखना डेली की आपकी जो लाइफ है उसमें आपकी जो सेल्फ एस्टीम है, आपका जो कॉन्फिडेंस है वो बूस्ट होना शुरू हो जाता है। हमारा खुद पे जो विश्वास होता है वो मजबूत होना शुरू हो जाता है और हम प्रेजेंट एंड फ्यूचर में भी जो काम कर रहे होते हैं वो भी ज़्यादा कॉन्फिडेंटली कर पाते हैं। नेक्स्ट हैबिट जिसमें कि हम अपने साथ साथ दूसरों की भी क्वालिटी ऑफ लाइफ को बेटर कर सकते हैं वो है काइंडनेस प्रैक्टिस करना। और उसके लिए ज़रूरी नहीं है कि आपको बहुत ज़्यादा कोई दान दक्षिणा करनी है या बहुत ज़्यादा सेवा करनी है, कहीं जाके छोटी सी one MINUTE की हैबिट अपना लो कि आज मुझे किसी के दिन को बेटर करना है। किसी को एक प्यारा सा कॉम्प्लीमेंट दे दो, जेन्युइन, इवन छोटा सा एक्ट ऑफ काइंडनेस आप ये भी कर सकते हो कि आप कहीं से निकल कर जा रहे हो रेस्टोरेंट में, आपके पीछे कोई आ रहा है, उनके लिए डोर पकड़ के रख लो, या फिर आप डॉक्टर की लाइन में हो, आपको लग रहा है कि मुझसे ज़्यादा पीछे वाले को ज़रूरत है, उनको अपनी जगह पे आने दो। किसी नीडी को अगर आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट में हो और आपको लगे कि आपसे ज़्यादा किसी और को ज़रूरत है उस सीट की, उनको अपनी सीट ऑफर कर दो। इरेलीवेंट ऑफ योर जेंडर कि मैं फीमेल हूँ मुझे बैठना ज़रूरी है। कई बार ऐसा हो जाता है कि कोई मेल खड़ा है और उसके पास एक छोटा सा बच्चा है, उसको सीट ऑफर कर दो। किसी के पास बहुत हैवी बैग है अगर, उनको ऑफर कर दो, उनका बैग एटलीस्ट आप होल्ड कर लो अगर आप बैठे हुए हो तो। तो छोटा सा एक्ट ऑफ काइंडनेस जिससे कि आप दूसरों की लाइफ में जब क्वालिटी ऐड करते हो, दूसरों की लाइफ को जब बेटर बनाते हो, तो वही हैप्पीनेस आपकी लाइफ में भी कई गुना मल्टीप्लाई होकर आती है। नेक्स्ट आपको छोटी सी हैबिट ये अपनानी है कि जब भी घर से कहीं बाहर निकलने लगो तो अपने आप को एक फुल लेंथ मिरर में भी चेक करना है और एक छोटा जो एक फेस के पास क्लियर करके होता है ना, उसमें भी बहुत अच्छे से चेक करना है कि आपके टीथ के ऊपर कहीं लिपस्टिक तो नहीं लगी हुई, कहीं पे आपका जो आईलाइनर है, मस्कारा है, वो कहीं फैला तो नहीं हुआ। फुल लेंथ मिरर में आप चेक करोगे कि आपकी जो ड्रेस है उसमें जो कलर है वो कहीं मिसमैच तो नहीं आ रहा, या फिर किसी भी तरह की एम्बेरसमेंट से बच जाते हो आप अगर आप फुल लेंथ मिरर में एक बार अपने आप को अच्छे से चेक कर लेते हो कहीं बाहर निकलने से पहले। नेक्स्ट ये कि हमारी ये जो प्रोक्रास्टिनेशन की हैबिट होती है ना कि हम ज़रूरी कामों को टालते रहते हैं, उससे डील करने के लिए हमें सबसे पहले हैबिट एक ये अपनानी है कि अगर हमें कोई भी काम अपने रास्ते में दिख रहा है और उस काम को करने में हमें ऐसा लगता है कि इसमें सिर्फ one MINUTE का या उससे कम का टाइम लगेगा, तो हमें उसको उसी टाइम इमीडिएटली कर लेना है। क्योंकि बहुत बार कई काम ऐसे होते हैं जिनको सिर्फ one MINUTE लगता है करने के लिए, लेकिन उनका इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा होता है। फॉर एग्जाम्पल, आप सोकर उठे हो, one MINUTE से भी कम का टाइम लगेगा, अपने ब्लैंकेट्स को फोल्ड करके रख दो। रात को सोने से पहले ही आपने नेक्स्ट डे जो ड्रेस पहननी है वो सेट करके रख दो। या फिर किचन में काम करते हुए शेल्फ पर कुछ गिर गया और हम सोचते हैं कि एक साथ सब साफ कर लेंगे, फिर वो ड्राई हो जाता है, फिर उसमें डबल मेहनत लगती है, साथ के साथ उसको क्लीन कर दो। जो भी दिन में हमें काम ऐसे दिखे जो हमें माइंड में आए कि ये काम करना है, फिर हम उसको प्रोकास्टिनेट करने लगे, टालने लगे कि बाद में करूंगी, उसी टाइम रुक के पूछना है अपने आप से, इस काम को करने में one MINUTE का टाइम लगेगा या उससे ज़्यादा का। अगर लगता है कि सिर्फ one MINUTE में ये काम हो सकता है तो उस काम को हमें फटाफट से कर लेना है। इससे हमारे ब्रेन में ये सिग्नल जाता है कि हम कामों को टालते नहीं हैं और फिर हमारी ये जो टालने वाली हैबिट है ये भी धीरे धीरे खत्म होनी शुरू हो जाती है। नेक्स्ट है कि जब भी किसी के ऊपर गुस्सा आने लगे अगर आपको और आपका गुस्सा करने का मन हो, तो गुस्सा जो एक नेगेटिव इमोशन होता है वो हमारे रिलेशंस को भी खराब करता है, हमारी हेल्थ को भी खराब करता है। तो जब भी गुस्सा आने लगे तो आपको शांत होना है। One MINUTE के लिए आपको ना बैकवर्ड काउंटिंग करनी है, आप 60 से लेके 1 तक स्लो काउंटिंग करो बिल्कुल। और फिर इससे क्या होगा कि आप जो एकदम से आपकी हार्ट बीट तेज हो गई है, ब्रीदिंग फास्ट हो गया, उसको रिलैक्स कर लोगे और फिर आप ज़्यादा सोच समझ कर एक्शन लोगे। ऐसा नहीं होगा कि आप भावनाओं के बहाव में बह जाओगे और कुछ ऐसा बोल दोगे या कुछ ऐसा कर दोगे जिसका कि आपको बाद में रिग्रेट होगा। तो आपको पॉज करना है 60 सेकेंड्स के लिए और उसके बाद सोच समझकर कुछ एक्शन लेना है या फिर कुछ बोलना है। नेक्स्ट आपको ना रोज़ एक आदत अपनानी है कि जब आप रात को सो तो उससे पहले आंखें बंद करके आपको एक मिनट के लिए आज के दिन में क्या-क्या अच्छा हुआ वो सारी बातें अपने माइंड में, अपनी मेंटल स्क्रीन के ऊपर दोबारा से लेकर आनी है। इससे आपका जो आउटलुक होता है लाइफ के टुवर्ड्स वो पॉजिटिव होता है, क्योंकि दिन में हो सकता है बहुत चैलेंजिंग आपका डे रहा हो, फिर भी जब आप ढूंढ कर निकालोगे ना वो बातें जो अच्छी हुई तो उससे आप मुश्किल समय में भी जो ग्रैटिट्यूड है वो प्रैक्टिस कर पाओगे। और जो ग्रैटिट्यूड है वो हमारी क्वालिटी ऑफ लाइफ को बहुत ज़्यादा बेटर बना देता है। उससे हम और ज़्यादा ऐसी चीज़ें मैनिफेस्ट करने लगते हैं अपनी लाइफ में जिनके लिए कि हम इन फ्यूचर ग्रेटफुल होंगे। तो रोज़ रात को सोने से पहले आज दिन में क्या अच्छा हुआ उन बातों को हमें दोबारा से रिफ्रेश करना है अपने माइंड में। और वो कुछ भी हो सकता है, कोई टेस्टी सब्जी आज पसंद की खा ली, अपनी फैमिली को हंसते हुए देखा, किसी बर्ड को बाहर आपने देखा, किसी फ्लावर को देखा आपने, कुछ भी छोटी सी छोटी चीज़ हो सकती है। ज़रूरी नहीं है कि बहुत बड़ी अचीवमेंट की हुई होगी आपने उस दिन में, उसी को रिफ्लेक्ट करना है। किसी चैलेंज को आपने बहुत अच्छे से डील किया, कुछ भी जो भी पॉजिटिव मोमेंट्स रहे दिन के उनको आपको ध्यान रखना है। आपको नींद भी अच्छी आएगी, माइंड रिलैक्स होगा, किसी भी तरह का स्ट्रेस नहीं रहेगा। तो ये थी वो 24 माइक्रो mini habits जिनको करने में आपको one MINUTE से भी कम का टाइम लगेगा। पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और पहली बार ही आज मेरा वीडियो देखा था तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल पे क्लिक ज़रूर कर देना। मैं इस चैनल पे ऐसे ही वीडियोस अपलोड करती हूँ जो हमारी क्वालिटी ऑफ लाइफ को इंप्रूव करके हमें हमारे हायर सेल्फ से कनेक्ट कराने में सपोर्ट करते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay blessed, stay smiling. नमस्ते।